अस्सलाम वालेकुम, आइए बनाते हैं doughnuts. एक बोल में मैंने आधा कप दूध लिया है लूकवार्म, तीन टेबलस्पून शुगर, एक पिंच सॉल्ट, पाँच ग्राम मैंने यीस्ट ली है, एक रूम टेम्परेचर अंडा लिया है, इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसके साथ छान के मैंने अच्छे से ढाई कप मैदा लिया है, जिसको मैं चम्मच की मदद से मिक्स कर रही हूँ। इसके बाद मैं इसमें तीन टेबल स्पून बटर डालूँगी। इसको भी चम्मच की मदद से हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब मिक्सिंग हो जाएगी तो फिर हमारे हाथ का काम स्टार्ट हो जाएगा, जो कि मिक्सिंग स्टार्ट कर दिए मैंने हाथ से, जैसे कि आप देख सकते हैं। इस पॉइंट पे अगर आपको लगे कि आपको दूध इसमें डालने की ज़रूरत है तो एक टेबलस्पून दूध और ऐड कर दीजिएगा। उसके बाद इसको मिक्स कर लीजिएगा। फिर अपने काउंटर को अच्छे से क्लीन कर लें और उसके साथ डो को उसके ऊपर थोड़ा सा मैदा डस्ट करने के बाद डाल दें। अच्छी तरीके से इसको आपने खींच खींच के गूंदना है बहुत अच्छे तरीके से। इससे इसका ग्लूटेन रिलीज़ होगा, जो कि बहुत ही फ्लफ़ी doughnuts बनेंगे, सॉफ्ट doughnuts बनेंगे। तो इसको मैंने अच्छी तरीके से गूंदा है और मैंने आपके लिए रिकॉर्ड भी अच्छे तरीके से कर रहा है, फास्ट फॉरवर्ड कर लिया है ताकि आप इसको देख लें। पाँच से सात मिनट मैंने इसको अच्छी तरीके से गूंदा है और खींच खींच के इसको और फिर इसको रोल करना है। आपने बस तकरीबन एक टेबल स्पून ऑयल लेना है उसी सेम पॉट में जिसमें आप इसको पहले गूंद रहे थे। इसको अच्छे से ऊपर से भी ऑयलिंग कर देनी है इसके साथ और उसको अच्छे से क्लिंग रैप से कवर करना है। मैंने डबल क्लिंग रैप डाले थे और इसको कवर करके मैंने तकरीबन दो घंटे के लिए छोड़ दिया था। दो घंटे के बाद आपने इसको पंच करना है हल्का सा और इसको निकाल लेना है अपने वही वर्किंग काउंटर पे थोड़ा सा डस्ट करके। यहाँ पे रोलिंग पिन का इस्तेमाल मैं नहीं कर रही हूँ, हाथों से मैंने डो थोड़ी सी फैला दी है और इसको मैं डिवाइड कर रही हूँ तकरीबन आठ पीसेस में। अब आप आठ भी बना सकते हैं, दस भी बना सकते हैं, ये आप पे डिपेंड करता है आप कितना साइज़ रखना चाहते हैं doughnuts का। अब मैंने इसके बोल्स बना लिए हैं छोटे छोटे, इनको भी मैं डस्ट करके मैदा हाथ की मदद से गोल गोल बना लूँगी। बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है। अब मेरे पास एक ऑलिव ऑयल के बॉटल का कैप था, उसकी मदद से मैंने इसको सेपरेट कर लिया है, डोनट शेप दे दी है और इसके बोल्स छोटे छोटे वो मैंने संभाल के रख लिए हैं, उसको भी हम फ्राई करेंगे, कुछ भी ज़ाया नहीं होगा इंशाल्लाह। और डस्ट किए हुए ट्रे पे मैंने ये सारे doughnuts रखे हैं। अब मैं इसकी कोटिंग बना रही हूँ। तकरीबन इसको आपने 45 मिनट्स तक छोड़ देना है। साथ ही मैंने सिनेमन ली है पाउडर फॉर्म में टू टीस्पून और फोर टेबल स्पून मैंने शुगर ली है, उसको मैंने मिक्स करके साइड पर रख दिया। अब हमने फ्राई करना है, इसको हमने लो टू मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है। Two minutes each side fry करना है और इसको आपने पलट लेना है। बाकी वो छोटे वाले बॉल्स थे वो भी डाल देने हैं इसमें, ताकि सब चीज़ें आपकी इक्वली रेडी हो जाए। और बहुत ही ज़बरदस्त सा कलर आया है, बहुत ही खूबसूरत doughnuts बन के तैयार हुए हैं। अब आपने गरम गरम doughnuts को ही इसके अंदर कोट करना है और रख लेना है। I hope आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी और ट्राई ज़रूर करना है। मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं आपके कमेंट्स का वेट करूँगी। Thank you so much for watching. Take care. अल्लाह हाफिज़।